तो फ्रेंड्स स्वागते आपका हमारे चैनल एमजे स्टार एजूकेशन में फ्रेंड्स आज इस चूडियो में हम आपको बताएगे यूथ ओलंपिक 2018 और पेरा एसीन गेम 2018 से जुड़े कुछ मुहत्वपूण प्रस्न इसके अलावा फ्रेंड्स हमने एसीन गेम और कुछ जन्रल एवर्ड औसकर आवर्ड नॉबल एवर्ड के वीडियो बनाया है अगर आपने नहीं देखे तो प्लैलिस्ट में जाके देख सकते हैं तो चलते अपने टॉपिक के तरफ तो फ्रेंड्स अपना टॉपिक है आज का यूथ ओलंपिक 2018 जो है अर्जंटीना की केपिट सावद अफ्रीका एक चोटा सा कंट्री है यूथ ओलंपिक 2018 के शुरुवात में इंडियन फ्लेग मनु भाकर के पास था तथा इंडियन फ्लेग अंतिम क्लोजिंग शेरेमेनी में जेरेमी लाल लिगवांगवा के पास था और यह फ्रेंट जेरेमी जो है यह मिजोरम से ब है सब्सक्राइब पहला गोल्ड मेडल सूरज प्रवाल ने जिता था 500 मेटर रनिंग में चोदरी पीस्टल में फ्रेंस गोल्ड मेडल जिता था मनु भाकर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जिता है पहला गächenडरेमी लाल लिगवांगवा ने जिता था 65घजी बर्ग वेत में अगर आपको पूछा जा कि जेरेमी कहां से बिलोंग करती तो आपको मिजोरम याद रखना है यह कुश्चन जही की एक्जाम में 100% पूछा जा सकता है तबावी देवी ने सिलवर मेमर्य जीता है कि इसके अलावार लक्स शेन बेड्मिंटन में सिलवर मेदल जीता है और यूथ कि दो जगर 18 में फर्स रेंग पर फ्रांपूज्टा रूस रूस छैना और भारत का था फर्इंस सद्टर्वह रेंग गारत ने कुल 13 मेढल जीदेते लगे इस में से त यूट ओलंपिक 2018 जोए अर्जेंटिना के वियुनस आइस में आविजित किया गया था इसका जो मास्कोट था फेंट पांडी 2022 का यूट ओलंपिक सेनेगल के डकार में आविजित किया जाएगा इंडियन फ्लेंग ओपनिंग सेरेमेनी में मनु भाकर के पास था और क्लोजिंग सेरेमेनी में जेरेमी लाल लिगवांगवा के पास था जेरेमी मिजोरम से बिलोंग करती है यहाद रखना आप चलते है अगले प्रसन पर तो सोरभ चोदुरी ने फ्रेंस एर पिस्टल में गोल्ड मेडल जिता और यह मेरेट से बिलोंग करते है बारत के तरफ से पहला गोल्ड मेडल जो सूरज पवार ने जिता था 500 मिटर रनिंग में मनु भाकन ने एर पिस्टल में गोल्ड मेडल जिता और पहला बदेज जेरेमी जेरेमी ने जिचा था था 65कजी वर्ग में और यह पहली मेला बने ठी और आगर आपको पूछा जाए कि पहला मेडल तो आपको पहले मेडल में सूरज पवार को याद रखना है मैंने आपको घलत बता दिए इसके लिए पहला मेडल बोले तो आपको जेरेमी लाल लुगांगवा को याद रखना है इसके लावा तबावी देवी ने भी इंडोनेश्यां की फ्रेंस्या एंडोनेश्यां की एंडोनेश्यां की फ्रेंस्यां के प्रेस्ईडेंट है जो को विडोडो और यहां की करंशी है इंडोनेसिया रुपिया फ्रेंस 2022 का पेरा ओलंपिक है जो चीन के हांग्जु में होगा और एसेन गेम 2018 भी यहीं पे होगा पेरा एसेन गेम का फ्रेंस मास्कोट था वो था मो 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 था फ्रेंस यह आपको आसानी से याद हो सकता है इसके अलावा फ्रेंस जादव ने 50 मिटर बटरफ्लाइ सुमिंग में गोल्ड मेडल जिता है नीरज यादव ने जेवलिंग तरो में गोल्ड मेजल जिता है फ्रेंस पेरा एसेन गेम 2018 में चाइन जो पहले नंबर पे रहा था सेकंड नंबर पे रहा था साउध कोरिया और बारत का रहिंग था इसमें फ्रेंस नाइंध रहिंग था जिसमें भारत ने कोल 72 मेडल जिते चाहिन करा देता हूं पेरा एसन गेम जो यह दोजार अठारा का इंडोनेशिया में वहा था दोजार दावीश का चाहिना के हांगजू में होगा मासकोर था प्रेंट इसका मोमो इंडियन फ्लेक्स ओपनिंग सेरेमेनी में थांग वेलू मरियपन से था मरियपन के पास था औ और बारत का नाइन्थ रेंग था जिसमें बारत ने 72 मेडल जीता जिसमें 15 गोल्ड 24 सिल्वर और 33 ब्रॉंज मेडल थे तो आई हो फ्रेंट्स आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंट्स दिल से लाइक कीजिए हमारे चैन यहां थो आपको वाचिए